और आप रुख करते हैं अगले ख़बर की और आपको बताते कि पेट्रोलियम सेक्टर से जुड़ी हुई ये ख़बर है जिसमें पेट्रोलियम एंड नैच्रल गैस बोर्ड री गैसिफिकेशन कारवार में कॉंपेटिशन को सरकाज ज्यादा बढ़ावा देना चाहती है इस इस बात की वकालत की है कि जो एले जी री गैसिफिकेशन बिजनेस है उसमें ज्यादा कॉंपेटिशन बढ़ाने की जरूवत है ताकि कंजूमर्स को इसका बेनिफिट मिले सुत्र हमें बता रहे हैं कि इसको ध्यान में रखते हुए पी एंजी आर्बी ने कुछ तयार की है जिसके जरीए इस बात की वकालत की गई है कि जो मौझूदा नियम है जो लेगरेटरी नौम से उसमें बदलाव करने की जरूवत है और जो एले जी री गैसिफिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको नए तरीके से डेवलप करने और उसको रेगुलेट करने की जरूवत है सुत्र हमें बता रहे हैं कि इसके जरीए पिएंजी आर्बी ने ये वकालत की है कि जो नए प्लियर्स हैं उनको री गैसिफिकेशन बिजनेस में जादा से जादा पार्टिसिपिशन दिलाने में मदद मिल पाईगी और पेट्रोनेट एलेंजी की जो मोनोपली है उसको भी खत्म करने में मदद मिलेगी ताकि consumers को ज़्यादा benefit मिले सुत्र हमें बता रहे हैं कि जो सिफारिशे की गई हैं उसमें कई important points से जिसको शामिल किया गया है साथी साथ PNGRB ने पेट्रनेट LNG Limited को एक चिठ्थी लिखी है जिसमें उसके financial performance से related जो details है वो मांगे diversification का उससे समंदी जो details है वो शेर किया जाए साथी साथ पेट्रनेट LNG Limited का जो business diversification plan है वो क्या है अगले 5 साल का business plan क्या है और साथी साथ उसकी जो terminal है उसकी capacity utilization की स्थीति क्या है इससे समंदी तमाम details मांगे गए हैं जैसा कि आपको पता है कि इंडिया का जो LNG market है इस बात की सम्भावना है कि अगले 4-5 सालों के दरान इसमें 9% से ज़्यादा की बढ़ोती हो सकती है लिहाजा market में ज़्यादा competition बढ़ने से consumers को benefit हो सकता है नए players की entry हो सकती है लेकिन ये भी एक interesting fact है जिसको की ध्यान में रखने की जरूवत है कि मौजुदा नियमों के हिसाब से जो एलेंजी री गैसिफिकेशन टर्मिनल से इंफ्रास्ट्रक्शर से वो पी एंजी आर्बी के regulatory पर व्यू में नहीं आता है लेकिन जो हालिया developments है और जो ये सिफारिशन तयार की गई है उसके जरीए ये माना जा रहा है कि पी एंजी आर्बी ये intention शो कर रहा है कि वो एल झाल